ये जो आपको स्क्रीन में दिख रहा है ये बहुत इरिटेटिंग होता है। आप यहाँ पे कमेंट नहीं कर पा रहा है जबकि आपका ऑनलाइन लेक्चर चल रहा है। तो ऐसा केस में आप क्या करेगा? Okay so guys let me tell you इसका प्रॉब्लम क्या है बोलने से, आपका वेब ब्राउज़र से खुला है ये ये YouTube, ये आपका फ़ोन का YouTube ऐप में नहीं खुला है। तो उसको ठीक करने के लिए अभी हम आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप दिखाएगा कि क्या करना पड़ेगा, ठीक है। सो सबसे पहले I am going to close this and then I will go back to the link. हम लिंक में जाएगा और आप देखो कि जब हम ये लिंक में क्लिक करता है तो इस तरीके से दिखाता है, राइट। ये ब्राउज़र के थ्रू से खुल रहा है। सो, इसको ख़त्म करने के लिए गाइस सबसे पहले मेक uh, श्योर, ये हम अभी रेडमी फ़ोन हम यूज़ करता है तो आपको रेडमी में दिखाएगा, but you can follow the steps. Okay, so settings में जाओ और आपको जाना पड़ेगा ऐप्स में, या तो मैनेज ऐप जो भी आपका फ़ोन में होगा उस पर आपको जाना पड़ेगा, ठीक है। So I go to apps, ठीक है। ऐप्स में जाने के बाद यहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको मैनेज ऐप, यहाँ पे क्लिक करना है और टॉप में जो राइट टॉप में आपको थ्री डॉट्स दिख रहा है मैनेज ऐप का राइट साइड में, आप यहाँ में क्लिक करेगा तो आपको दिखाई देगा show all apps, default apps, reset app preferences, settings. आपको कुछ नहीं करना है, just go to default apps. Okay, आप डिफॉल्ट ऐप्स में जाएगा और उसके बाद में आप देखो यहाँ पे अलग अलग होगा। सो, यहाँ पे मेनली दो प्रॉब्लम हो सकता है, या तो आपका ब्राउजर सेटिंग ठीक नहीं है, या तो फिर आपका जो नीचे में सबसे नीचे में ओपनिंग लिंक्स बोल के जो दिया हुआ है उसमें आपको ये दो चीज में आपको काम करना है, बाकी you can leave it as it is. So let's go to browser. आप एक काम करो, आप क्रोम को सेलेक्ट कर दो इसको, ठीक है। Let's go to Chrome. अभी आप इसको रहने दो, leave it as it is. फिर उसके बाद में let's go to the next one which is opening links. यहाँ पे एक प्रॉब्लम होगा आपका, you go here, alright, आप यहाँ पे जाना, ओपनिंग लिंक्स में आप जब जाएगा तो you can see right, यहाँ पे अलग अलग चीज है। सबसे पहले तो ऊपर में देखो, सबसे पहले ऊपर में देखो इंस्टेंट जो एप्स बोल के लिखा हुआ है, do you see that? या आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इंस्टेंट एप्स में आपको क्लिक करना है, यहाँ पे आपको जो ब्लू कर देना है उसको। इसमें क्या लिखा है, open links in apps even if they are not installed. अगर आपका मोबाइल में वो ऐप लेट्स से अमेज़न नहीं है, फिर भी वो अमेज़न में ही खुलेगा। तो इस तरीके से आ, आपका फ़ोन में एक ऑप्शन आ जाता है open links in apps. Okay, ये ऐप्स में ही खुलेगा। जब ऐप्स में खुलेगा तब जाके आप चैट्स वगैरह भी कर सकता है। Now let's go below, और नीचे जाएगा हम लोग। यहाँ पे देखो आपके फ़ोन में YouTube होगा, YouTube को हम लोगों को ठीक करना पड़ेगा। Let's go to YouTube. अब YouTube में देखो यहाँ पे आ, बहुत लोगों का आपका ऐसा भी हो सकता है कि डोंट ओपन बोल के भी दिया हो सकता है, तो आपको क्लिक करना है open. Guys I am telling you again, आपको ओपन में क्लिक करना है, जस्ट प्रेस ऑन ओपन, ठीक है। इस तरीके से हम लोगों का फोन में पूरा सेटिंग्स कंप्लीट हो चुका है। अभी हम लोग फिर दोबारा से वो लिंक में जाके दिखाता है आपको कि क्या होगा अभी।
Let's go here. आप देखेगा ऑटोमेटिकली अभी YouTube खुलने लगा है। ओके, इसमें YouTube और हम यहाँ पे अभी चैट भी कर सकते हैं। हाय, हेलो सर, आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे। So this is how you do it. आपका जो चैट का ऑप्शन है, जो प्रॉब्लम हो रहा था, आपको जो चैट का प्रॉब्लम हो रहा था वो सॉल्व हो गया है। I hope you found this video useful. Thank you so much. Bye bye.